tula rashi वालों के लिए October 2023 कैसा रहने वाला है। वैसे इस राशि पर केतु भी चल रहा है, केतु का प्रभाव भी इस राशि पर अभी रहेगा। आपके ऊपर इन ग्रहों का प्रभाव क्या होगा, इस राशि पर इस महीने में कौन-कौन ग्रह प्रभाव डाल रहे हैं, इनका प्रभाव आपके दैनिक जीवन में शुभ पड़ेगा या अशुभ पड़ेगा, यह सारी जानकारी मैं आपको दूंगा। चाहे आप नौकरी करते हैं, बिजनेस करते हैं या फिर अन्य काम करते हैं, आपके दैनिक जीवन में जो जो समस्याएं इस समय निकलेगी मैं आपको बताऊंगा तथा लास्ट में विशेष बातें बताऊंगा जिसमें बचाव बताया जाता है। जो मेन विशेष बातें ध्यान देने योग्य होती हैं वह मैं लास्ट में आपको बताऊंगा। तो अगर यह जानना चाहते हैं आप तो आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, तभी आपको सारी जानकारी मिल पाएगी। अगर tula rashi की बात इस महीने में करें तो इस महीने में tula rashi पर अच्छे ग्रहों का संयोग भी बन रहा है। इस संयोग के प्रभाव से आपको इस महीने में अच्छा लाभ रहेगा। भले ही आपकी राशि पर केतु चल रहा है, परंतु अच्छे ग्रहों के संयोग से इस महीने में अच्छा फल मिलेगा, अच्छा लाभ मिलेगा। आपका मान सम्मान भी बना रहेगा। पैसों का भी अच्छा लाभ इस महीने में आपको दिखाई देगा, परंतु स्वास्थ्य के प्रति आपको सजग सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। परिवार, कुटुंबी जन, मित्रों का इस महीने में आपको सहयोग मिल सकता है। ऐसा हो सकता है कि इस महीने की शुरुआत में आपके काम के प्रति तेजी रहेगी, परंतु महीने के लास्ट लास्ट में थोड़ा मंद गति हो सकती है। नौकरी करने वाले लोगों के लिए भी अच्छा लाभ रहेगा। अगर आप नई नौकरी ढूंढ रहे हैं तो नई नौकरी भी आपको मिलेगी या मिलने के भी अच्छे योग हैं। किसी प्रकार का पदोन्नति के भी योग इस महीने में बन रहे हैं। जो लोग बिजनेस आदि का कार्य करते हैं, बिजनेस में भी अच्छा लाभ रहेगा। आपके वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन में भी आपकी प्रसन्नता दिखाई देगी। आपके जीवन साथी के द्वारा या जीवन साथी के ग्रहों के प्रभाव से आपके लिए शुभ कार्य हो सकता है या फिर किसी शुभ कार्य की सूचना आपको मिल सकती है। अब विवाहितों के विवाह के कुछ योग भी इस महीने में बन सकते हैं।
छात्रों की पढ़ाई के लिए अच्छा है। सरकारी क्षेत्र में प्रयास कर रहे छात्रों को मेहनत करने की आवश्यकता रहेगी। अब मैं आपको विशेष वह बचाव बताता हूं जो आपको जरूर याद रखना है, जरूर ध्यान रखना है। बात करें इस महीने में, वैसे तो यह महीना आपके लिए लाभकारी ही है, परंतु आपको गाड़ी वाहनों को सावधानी से चलाना है, स्वास्थ्य का ध्यान रखना पड़ेगा। गर्म चीजें, तली हुई चीजें आपको कम लेनी है, अपने स्वास्थ्य के हिसाब से आप ले सकते हैं। यह चीजें आपको विशेष ध्यान रखनी है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको ज्यादा दिक्कतें हो रही हैं, जो फल यहाँ पे शुभ है उसके हिसाब से आपका नहीं चल रहा है, तो ऐसा हो सकता है कि आपकी जन्म कुंडली में कुछ ग्रहों की वजह से आपको दिक्कतें हो रही हो, तो आप परामर्श लेकर के उचित उपाय, सही उपाय कर सकते हैं।